जय माता की। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज का वीडियो है कि चंद्र ग्रहण कब पड़ेगा, किस मुहूर्त में पड़ेगा, कितने समय पड़ेगा और कहाँ कहाँ दिखाई पड़ेगा, ये सारी जानकारी हम आज आपको इस वीडियो में देंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहण का बहुत महत्व है। चंद्र ग्रहण उस खगोलीय स्थिति को कहते हैं जब चंद्रमा पृथ्वी के ठीक पीछे उसकी प्रच्छाया में आ जाता है। ऐसा तभी होता है जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा इस क्रम में लगभग एक सीधी रेखा में अवस्थित हो जाएं। तो आइए जानते हैं इस साल 2022 में कब और कितने चंद्र ग्रहण लगेंगे। तो पहला मैं वीडियो शेयर कर चुकी हूँ और दूसरा ये वीडियो मैं बना रही हूँ। तो सन 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण किस तिथि को पड़ेगा? 8 नवंबर। जी हाँ, 8 नवंबर दिन मंगलवार 2022। समय होगा दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट से सायं सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। तो ये चंद्र ग्रहण कैसा होगा? पूर्ण चंद्र ग्रहण होगा। कहाँ कहाँ दिखाई देगा? उत्तरी पूर्वी यूरोप, एशिया, भारत, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। तो भारत में भी ये दिखाई देगा, यानी कि ये पूरे तरीके से भारत में दिखाई देगा। तो अब हम बताएंगे इसमें सूतक कब से लगेगा, कितने समय तक रहेगा। तो सूतक चंद्र ग्रहण के 9 घंटे पहले सूतक काल शुरू हो जाता है, जो चंद्र ग्रहण की समाप्ति पर खत्म होगा। इस ग्रहण के दौरान सूतक काल अधिक प्रभावी होता है, ऐसे में अधिक सावधानी रखनी चाहिए। खास करके जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं उनको बहुत ज़्यादा ही सावधानी रखनी चाहिए। कुछ खाना पीना नहीं चाहिए, या अगर कुछ खा पी रही हैं तो उसमें तुलसी दल या कुश डालकर सामग्री रखनी चाहिए, खाने पीने का जो भी सामान है। तो दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को कैसी लगी? अगर दी गई जानकारी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। साथ में अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.